Welcome back students आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आया हूँ सॉल्यूशन चैप्टर के काफ़ी सारे अच्छे क्वेश्चंस। कुछ क्वेश्चंस आपके एनसीईआरटी के हैं और कुछ क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए एग्जाम्स में हैं। तो अब पहला जो क्वेश्चन है उसको पढ़िए। Two gram benzoic acid C six H five C double H. अपन इसके बारे में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि बेंजोइक एसिड क्या होता है और कैसे बिहेव करता है। Dissolved in 25 gram of benzene shows a depression in freezing point equal to 1.62 Kelvin. KF आपको दे रखा है। What is the percentage association of acid if it forms dimer in solution? देखो क्वेश्चन मेन आपका यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। What is the percentage association of acid if it forms dimer in solution? इसने आपको पहले ही बोल दिया कि डायमर फॉर्म करेगा। अब डायमर फॉर्म कैसे करता है ये अपन ऑलरेडी लास्ट वीडियो में देख चुके हैं कि बेंजीन का डायमराइजेशन कैसे होता है। अगर आपको याद नहीं है तो आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं इसी टॉपिक का। आपसे पूछा है कि जो एसोसिएशन होगा वो किस परसेंटेज बेस पे होगा, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे vant Hoff Factor आई का रोल आएगा। अब वो रोल कैसा आएगा अपन देखते हैं। पहले आपको जो डेटा गिवन है वो लिख लीजिए। आपको यहाँ पे बेंजोइक एसिड क्या है, सॉल्यूट है और सॉल्वेंट आपका बेंजीन है। तो यहाँ पे सॉल्यूट आपके पास है डब्ल्यू है टू ग्राम और ये डिसॉल्व है बेंजोइक एसिड में, ठीक है। तो मैं उसको ले लेता हूँ कैपिटल डब्ल्यू, ये ले लेता हूँ मैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव ग्राम, ठीक। आपसे पूछा है यहाँ पे डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट है। हम यहाँ पे अपन फॉर्मूला लगाते हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का, delta T F equal to K F into M, ये आपका फॉर्मूला होता है डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट का। पर यहाँ पे जब बात एसोसिएशन डिसोसिएशन की होती है तो अपन को आई फैक्टर भी यूज़ करना पड़ता है, that is vant Hoff factor. तो अपन को आई भी यहाँ पे लेना पड़ेगा, ठीक, आई लेना पड़ेगा। अब आपको डेल्टा एफ गिवन है, के एफ गिवन है और एम मोलिटी आप फाइंड कर लोगे गिवन डेटा से, आई नहीं गिवन है। तो क्या आप यहाँ से आई फाइंड कर सकते हो? यस, मैं यहाँ से vant Hoff Factor I find कर लूँगा इस वाली रिएक्शन के लिए। तो एक बार मैं आई फाइंड करता हूँ। डेल्टा टी एफ मेरा गिवन है one point six two I into K F की वैल्यू है फोर पॉइंट नाइन, ये केल्विन के जी पर मोल है, यहाँ केल्विन है तो केल्विन से केल्विन कट जाएगा। के जी आपके मोलिटी के फॉर्मूले में आता है, मोल भी वहाँ आता है तो ये वहाँ से कट जाएंगे, ठीक है। तो सीधा फोर पॉइंट नाइन में लिख देता हूँ इंटू एम। मोलिटी होता है मोल्स ऑफ सॉल्यूट, सॉल्यूट है two gram, weight of solute upon molecular weight of solute. अब बेंजोइक एसिड का मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा तो आप उसको निकाल सकते हो C six H five C double O H, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास seventy two plus six plus twelve plus thirty two. आप इजीली फाइंड कर सकते हो molecular weight of benzoic acid. ये आपको मिलेगा सेवेंटी टू में आपको सिक्स ऐड करोगे सेवेंटी एट प्लस ट्वेल्व, ये आपका हो जाएगा नाइन्टी। नाइन्टी में अगर आप थर्टी टू ऐड करोगे तो ये हो जाएगा आपके पास one one eight, sorry one one eight नहीं, वन टू टू, कितना हो जाएगा वन टू टू।
आप इस वन टू टू को यहाँ पे पुट कर दीजिए तो ये हो गया आपका मोल। मोलिटी में होता है मोल्स ऑफ सॉल्यूट, तो सॉल्यूट है two gram benzoic acid divide by one two two into weight of solvent in K G. Solvent है यहाँ पे बेंजीन, क्योंकि आपने बेंजोइक एसिड बेंजीन में डिसॉल्व किया है, तो बेंजीन आपका सॉल्वेंट की तरह बिहेव कर रहा है। 25 ग्राम वेट है, केजी में करेंगे तो थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, थाउजेंड आएगा आपका ऊपर की तरफ, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला हो गया depression freezing point including I. अपन ने यहाँ पे vant Hoff Factor आई को इंक्लूड किया है, तो आपका टारगेट रहेगा यहाँ पे आई की वैल्यू निकालना, ठीक है। आई की वैल्यू आप निकालोगे तो आपको पहले यहाँ पे कट करना पड़ेगा, कैंसिल करोगे तो ये हो जाएगा फोर्टी, ये हो जाएगा सिक्सटी वन, तो आई की वैल्यू आपकी हो जाएगी one point six two into sixty one divide by four point nine into forty, ठीक है। अब आप इसको कैलकुलेट कर लीजिए। इसको आप कैलकुलेट करोगे तो आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो अप्रॉक्स आपको ये कैलकुलेशन मिलेगी, आई के लिए ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो। अब देखो आई समझो कि पॉइंट फाइव ज़ीरो आई आया, vant Hoff Factor आई आया, मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि आप कंसीडर कर रहे थे इसको सिंगल मॉलिक्यूल, ठीक है, सिंगल मॉलिक्यूल कंसीडर कर रहे थे, पर सॉल्यूशन में जाके ये एसोसिएट हुआ है। आपको मैंने बताया था हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनती, पिछले वीडियो में बताया था बेंजोइक एसिड बनाएगा एच बॉन्डिंग। तो ये सॉल्यूशन में जब आपने इसको सॉल्यूशन क्रिएट किया, इसका डिसॉल्व किया बेंजीन में, तो इसने हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाई, तो ये कंबाइंड हो गया डायमर की फॉर्म में। इसने बोला भी क्वेश्चन में डायमर बन गया, तो कंसीडर कर रहे थे वन और बन गया डायमर, तो आपके दो मॉलिक्यूल बनके एक डायमर बनाएँगे, तो आपका यहाँ पे टू इस टू वन का रेशियो चल रहा है, यानी कि हाफ कंट्रीब्यूट हुआ, हाफ, दो लिए तब जाके एक मिला, अगर एक लोगे तो आधा ही काउंट होगा वो, फोर लोगे तो टू मिलेंगे आपको, ऐसा नहीं फोर लेंगे तो फोर मिलेंगे। यहाँ पे डाइमर बन रहा है। इक्वेशन इस किस तरह से चलेगी, two C H three, sorry two C six H five C double O H, ये आपका डाइमर बन जाएगा C six H five C double O H का होल ट्वाइस, इस फॉर्म में आ जाएगा due to H bonding, dimer की फॉर्म में आ गया। तो दो लेने पे एक डिसोसी, एक आपको सॉल्यूशन मिलता है, फोर लेने पे आपको टू मिलेंगे, इसलिए आई की वैल्यू पॉइंट फाइव आ रही है क्योंकि हाफ हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब क्वेश्चन अपना ये नहीं कि I find करो, क्वेश्चन अपना है परसेंटेज ऑफ एसोसिएशन फाइंड करना है कि इसका कितना परसेंट एसोसिएट हुआ, कितना कंबाइंड हुआ। तो ये तो आपने I find कर लिया, ठीक है। अब इसको अपन आगे करते हैं परसेंट ऑफ एसोसिएशन फाइंड करने के लिए। सपोज मैंने इसका वन मोल लिया शुरू में, तो ये मुझे मिलेगा ज़ीरो। सपोज इसका एक्स मोल एसोसिएट हो गया वन माइनस एक्स, तो यहाँ पे कितना मिलेगा, टू बना रहा है वन, फोर बनाएँगे एट, सॉरी टू बना रहा है वन, फोर बनाएँगे टू, सिक्स बनाएँगे थ्री, हाफ बन रहा है, हंड्रेड बनाएँगे फिफ्टी, तो एक्स बनाएगा एक्स बाय टू, एक्स बनाएगा x by two at equilibrium, T equal to equilibrium. तो टोटल मोल्स कितने हो गए आपके, टोटल मोल्स आपके हो जाएँगे ये One minus x plus x by two ठीक है, आपको याद हो पिछले वीडियो में अपन आई का फॉर्मूला देखा था, number of particles after association या dissociation divide by total number of particle before dissociation ठीक है, या फिर एसोसिएशन। मैं लिखता हूँ I total number of particles after association divide by total number of particles before association. Association हो रहा है तो अपन एसोसिएशन की बात करेंगे यहाँ पे, है ना। तो आई आपका हो जाएगा, आफ्टर एसोसिएशन पार्टिकल आ रहे हैं one minus x plus x by two equal to before थे वन, वन के इतने रह गए, है ना। ये बिफोर की वैल्यू आपके वन, आई की वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव, तो यहाँ से वन अब ये हो जाएगा one minus x by two, तो आपके पास क्या हो जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, एक्स की वैल्यू आ जाएगी। अब देखो आपको यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर लेने के लिए ना इसकी वैल्यू को बिल्कुल एग्जैक्ट लेना पड़ेगा। अप्रोक्स लोगे तो ये आंसर भी अप्रोक्स आएगा। हो सकता है अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आंसर कुछ और आए और अप्रोक्स एग्जैक्ट लिए करोगे तो आंसर कुछ और आए। तो मैं आपको इसकी एग्जैक्ट वैल्यू बता देता हूँ कि इसकी एग्जैक्ट वैल्यू क्या है, फिर मैं आपको दोनों से बताऊंगा कैलकुलेशन करके कि अप्रोक्स और एग्जैक्ट लेने पे क्या डिफरेंस आ रहा है आंसर में। इसकी एग्जैक्ट वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो फोर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दो कैलकुलेशन करूँगा, एक तो पॉइंट फाइव लेके और एक ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो फोर लेके, ठीक है। अगर आप ये वैल्यू लेते हो तो एक्स बाई टू की वैल्यू हो जाएगी आपकी one minus point five that is point five, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी वन, यानी कि हंड्रेड परसेंट एसोसिएशन हो रहा है। क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट एसोसिएशन। अगर मैं आपको इसको पॉइंट फाइव नहीं मानता, एग्जैक्ट वैल्यू लेता हूँ तो एक्स बाई टू की वैल्यू हो जाएगी one minus zero point five zero four, ठीक है। अब one minus one minus point five zero five zero four आप करोगे तो आपको मिलेगा पॉइंट फोर नाइन सिक्स, ये मिलेगा zero point four nine six. X की वैल्यू हो जाएगी आपके पास two into zero point four nine six, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो मिलेगा ये, बताओ हंड्रेड परसेंट मिलेगा, इससे कम मिलेगा, थोड़ा सा कम मिलेगा। तो यही अंतर आ रहा है एग्जैक्ट वैल्यू लेने पे और अप्रॉक्स वैल्यू लेने पे, ठीक है। तो ये हो जाएगा 99.2 परसेंट। अब ऑप्शन में आपको ये मेंशन होगा, ये नहीं होगा, तो वैसे भी नियर अबाउट आंसर सेम ही है, तो आपका काम हो जाएगा। देखो समझे इस क्वेश्चन को कैसे अपन ने यहाँ पे vant Hoff Factor का यूज़ किया। एनसीईआरटी में आपको सॉल्यूशन थोड़ा अलग तरीके से मिलेगा, उसने एबनॉर्मल मोलर मास निकाला है, फिर वहां से आई निकाला है। मैंने आई के लिए ये फॉर्मूला यूज़ किया, उसने एबनॉर्मल मोलर मास लेके कैलकुलेट करा है, तो वो भी सही है और ये भी सही है। तो हो सकता है आपको क्वेश्चन थोड़ा टफ लगे, थोड़ा समझ में नहीं आए कि सर ने क्या किया या कॉम्प्लिकेट लग रहा है, पर मैं बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आया हूँ आपको। अब जैसे जैसे आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन करोगे ये क्वेश्चन आपको उतने ही सिंपल लगते जाएंगे। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
Find out the osmotic pressure of 0.1 M NaCl solution ठीक है? आपको बोला है ऑस्मोटिक प्रेशर निकालो 0.1 एम NaCl solution का टेम्परेचर दिखाइए। तो आपको सिंपल सा फॉर्मूला याद है pi equal to C R T ठीक है? अब मैं दो केस ले रहा हूँ, एक तो pi equal to C R T लेके कर, करता हूँ और एक pi equal to I C R T लेके करता हूँ। vant Hoff Factor लेके काउंट करता हूँ और एक बार बिना vant Hoff Factor काउंट करता हूँ। तो बिना vant Hoff Factor के पाई की वैल्यू आ जाएगी कंसंट्रेशन है सी वो दे रखा है जीरो पॉइंट वन आर की वैल्यू होती है zero point zero eight two litre A T M per mole per kelvin में और टेम्परेचर जो हो जाएगा केल्विन में two seventy three plus twenty seven तो हो जाएगा थ्री हंड्रेड ठीक है? तो यहाँ से आपका जो पाई की वैल्यू आएगी वो आएगी three hundred multi three hundred multiply point zero eight two into point one ठीक है? तो ये होगा टू पॉइंट फोर सिक्स कितना हो जाएगा ये? पाई हो जाएगा आपके पास two point four six A T M अब अगर आई लेके चलता हूँ, अब यहाँ पे NaCl के आपका एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव करता है, ये डिसोसिएट होगा Na plus और Cl minus में तो आपके वन मॉलिक्यूल NaCl आपको वन Na और वन Cl देंगे तो यहाँ पे आपको हो रहा है डिसोसिएशन तो यहाँ पे I की वैल्यू हो जाएगी टू क्या हो जाएगी? आई की वैल्यू टू हो जाएगी तो फॉर्मूला हो जाएगा two into C R T that is जो आपने यहाँ पे आंसर निकाला, इसको टू से इंटू करिए two point four six A T M ठीक है? तो आपकी ये कैलकुलेशन हो जाएगी फोर पॉइंट नाइन टू के अराउंड ठीक है? फोर पॉइंट नाइन टू के अराउंड आपकी कैलकुलेशन हो जाएगी। तो देखो आंसर में कितना अंतर आएगा। यहाँ आ रहा था टू पॉइंट फोर सिक्स पर आपने क्या करा, उसको सिंगल मॉलिक्यूल काउंट किया, पर ये डिसोसिएट हो रहा है टू पार्ट में तो आई की वैल्यू टू आएगी तो यही आपका vant Hoff Factor है तो इसलिए आपका आंसर होगा फोर पॉइंट नाइन टू ऑप्शन में दोनों होंगे, पर correct answer is this I hope ये क्वेश्चन काफी सिंपल लगा होगा ना, वो क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल था पहले वाला, ये काफी सिंपल है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी का ही है। Determine the amount of calcium chloride I is given 2.47 dissolved in 2.5 liter of water such that its osmotic pressure is 0.75 atm at 27 degree centigrade. तो आपको बिना सोचे समझे फॉर्मूला यूज करना है pi equal to I C R T, क्योंकि आई उसने ऑलरेडी मेंशन कर दिया, तो आप क्यों कुछ और यूज करोगे, उसने I already mention कर रखा है, है ना। तो पाई आपको गिवन है यहाँ पे जीरो पॉइंट सेवन फाइव, आई आपको गिवन है टू पॉइंट फोर सेवन, ठीक। कंसंट्रेशन होती है मोल पर लीटर, यहाँ पे आपको अमाउंट पूछा है सी ए सी एल टू का, तो उसको मान लेते हैं डब्ल्यू। मोलर मास कितना होगा सी ए सी एल टू का, आप निकाल लोगे, फोर्टी तो होता है कैल्शियम का और सेवेंटी वन होगा किसका, क्लोरीन का, तो फोर्टी और सेवेंटी वन हो जाएंगे वन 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 ग्राम, ठीक है, ट्रिपल वन ग्राम।
Divide by one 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 gram, clear. और आपको यहाँ पे weight of solute, weight of solvent लेना है, तो ये दे रखा है 2.5 लीटर। कंसंट्रेशन में मोल पर वॉल्यूम होता है, तो 2.5 लीटर ऑलरेडी यहाँ पे गिवन है, ये हो जाएगा। इसको लीटर में गिवन है तो थाउजेंड से मल्टी डिवाइड नहीं करना है। आर की वैल्यू वही 0.082 लीटर एटीएम पर मोल पर केल्विन, तो लीटर से लीटर कैंसिल, टेम्परेचर में केल्विन से केल्विन कैंसिल, मोल से मोल कैंसिल, एटीएम यहाँ पर एटीएम इसमें भी आता है, और टेम्परेचर हो जाएगा 300 केल्विन। हमेशा केल्विन में लेना टेम्परेचर आप। तो आपको यहाँ पे अननोन है W, तो आप इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हो, W फाइंड कर सकते हो, ठीक है। सिर्फ W अननोन है, सिंगल इक्वेशन है, इजीली W फाइंड कर लोगे। आप बोलोगे सर I तो आपका यहाँ पे थ्री होना चाहिए क्योंकि ये डिसोसिएट होगा C A plus two two C L minus में, आई थ्री नहीं होगा बेटो, क्योंकि थ्री तब होता है जब हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन हो। यहाँ पे डिसोसिएशन हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ होगा, थोड़ा कम हुआ होगा, इसलिए यहाँ पे आई की वैल्यू थ्री से थोड़ी कम आ रही है, ठीक है। तो आई की वैल्यू जो गिवन है उसको आप लेके क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर सकते हो। अब बढ़ो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। काफी सिंपल क्वेश्चन था ना ये। अब बढ़ो नेक्स्ट, आप इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, फिर मैं आपको बता दूंगा कि सही आंसर क्या है। Next question is the osmotic pressure of 0.0103 molal solution of an electrolyte is found to be this and 20 at 27 degree centigrade. Calculate I. अब ये क्वेश्चन CBSE 2003 में आया हुआ है। आपसे आई पूछा है यहाँ पे, इलेक्ट्रोलाइट कौन सा है ये नहीं दिया हुआ, सिर्फ आपको प्रेशर दिया हुआ है। तो फॉर्मूला वही pi equal to I C R T आप यूज कर लोगे। पाई के लिए आपको मेंशन है 0.70, आई आपको फाइंड करना है, कंसंट्रेशन आपको दे रखी है 0.0103, आर की वैल्यू ऑलरेडी पता होती है अपन को 0.082 लीटर एटीएम पर मोल पर केल्विन, और यहाँ पे टी होगा आपका 300 डिग्री सेंट केल्विन, ठीक है। तो यहाँ से आई की वैल्यू आपकी हो जाएगी 0.70 डिवाइड बाई ये पूरा वाला टर्म 0.0103 into 0.082 into three hundred. तो आप इसको कैलकुलेट करिए और आंसर बताइए। ये आपको सॉल्व करने में मिल जाएगा 2.76, आई की वैल्यू ये हो जाएगी, और इस क्वेश्चन का आपको आंसर मिलेगा 3.42 ग्राम। सॉल्व कीजिएगा, बताइएगा सही है गलत है, ठीक है। 2.76 उसका 3.42। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सिर्फ वैल्यू पुट करिए और कुछ नहीं किया। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन होते हैं vant Hoff Factor के भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a 1.2% solution of NaCl is isotonic with 7.2% solution of glucose. Calculate the Van't Hoff factor for NaCl solution. देखो आइसोटोनिक वर्ड आते ही आपके माइंड में वर्ड क्लिक करना चाहिए। Pi one equal to pi two होता है आइसोटोनिक के लिए।
ठीक है, पाई वन की वैल्यू होती है सी आर टी, इसकी भी होगी सी आर टी, टेम्परेचर दोनों के लिए सेम होगा, आर कांस्टेंट होगा, तो यहाँ पे C one equal to C two हो जाएगा। पर अब यहाँ पे vant Hoff Factor आ रहा है तो आपको I one C one equal to I two C two लेना पड़ेगा। ठीक है, अब मैं फर्स्ट सॉल्यूशन ले रहा हूँ एन ए सी एल का, तो बताओ एन ए सी एल के लिए I one होगा और आई टू होगा ग्लूकोज के लिए। ठीक है, अब एन ए सी एल के लिए आपको पता हो तो मुझे वैसे ऑलरेडी पता है कि ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट डिसोसिएट होता है परफेक्टली, तो टू आता है यहाँ पे vant Hoff Factor. ठीक है, टू आता है, पर इसने फिर पूछा है बताइए कितना आएगा, तो मैं इसकी तसल्ली के लिए कैलकुलेट कर लूँगा। वैसे आंसर मेरा टू के अराउंड ही आएगा, फिर भी मैं यहाँ के I one को अननोन ले लेता हूँ। सी वन मेरी कंसनट्रेशन है यहाँ पे वन पॉइंट टू, तो वन पॉइंट टू ही ले लेता हूँ मैं। हंड्रेड ग्राम अगर मैं सॉल्यूशन लेता हूँ, हंड्रेड एम एल लेता हूँ, तो वन पॉइंट टू ग्राम मुझे ये मिलता है, क्या एन ए सी एल मिलता है, है ना। तो हंड्रेड एम एल सॉल्यूशन में कितना है, one point two gram N A C L है मेरे पास। ठीक है, एक केस तो ये दे रखा है और दूसरा दे रखा है सेवन पॉइंट टू, तो इसमें हंड्रेड एम एल सॉल्यूशन में मेरे पास क्या है, सेवन पॉइंट टू ग्राम ग्लूकोज है। क्या है, ग्लूकोज है। दोनों आइसोटोनिक है तो कंसंट्रेशन हो जाएगी, है ना। तो कंसंट्रेशन होती है मोल पर लीटर से, तो मोल होता है weight divide by molecular weight. तो एन ए सी एल का वेट होता है fifty eight point five, twenty three plus thirty five point five that is fifty eight point five. ठीक है, ये तो इसका मोल हो गया, है ना। वॉल्यूम हंड्रेड एम एल है, तो ये हंड्रेड एम एल लीटर में कन्वर्ट करने के लिए इसको थाउजेंड से डिवाइड कर दूंगा। इसी तरह से आई टू ग्लूकोज का, ग्लूकोज क्या है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, ये डिसोसिएट होता नहीं है, तो ग्लूकोज का आई टू वन ही रहेगा। कंसंट्रेशन होगी इसकी वेट seven point two, molecular weight होता है ग्लूकोज का वन एटी, वॉल्यूम आपके पास हंड्रेड एम एल ही लिया है मैंने और इसको थाउजेंड से डिवाइड कर दिया लीटर में कन्वर्ट करने के लिए। तो देखो ये फैक्टर तो पूरा कट गया है ना। I one की वैल्यू आ जाएगी आपके पास seven point two divide by one eighty. ठीक है, ये वाला फैक्टर ऊपर चल जाएगा फिफ्टी एट पॉइंट फाइव और ये वाला फैक्टर नीचे आ जाएगा, वन पॉइंट टू नीचे आ जाएगा। ठीक है, अब जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो बताइए कितना आंसर आएगा। ये मैंने इस पॉइंट से ये वाला पॉइंट हटाया तो ये हो जाएगा ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू, ये हो जाएगा थर्टी। ठीक है, अब ये सिक्सटी होता तो आई परफेक्टली टू आता, पर ये fifty eight point, fifty eight point five है तो टू से थोड़ा सा छोटा आएगा। ठीक है, फिफ्टी एट पॉइंट फाइव को जब मैं थर्टी से डिवाइड करता हूँ तो ये वन पॉइंट नाइन फाइव आ रहा है। कितना आ रहा है, वन पॉइंट नाइन फाइव, जो कि अप्रोक्सीमेटली टू के ही बराबर है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन नहीं वो हो पाया होगा, इसलिए आंसर मेरा टू नहीं आया। तो देखो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है ना, vant Hoff Factor के मजा आ रहा है करने में, करते रहिए। देखो जितनी प्रैक्टिस करोगे ना उतना परफेक्ट हो जाएगा आपका टॉपिक। क्वेश्चन की कोई लिमिट नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे आपको बहुत सारे बुक्स में, बस प्रैक्टिस करते रहिए। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है calculate the boiling point of a solution prepared by adding fifteen gram of NaCl to two fifty gram of water. K B दे रखा है वाटर के लिए, और ये क्वेश्चन आपका दिल्ली CBSE में है टू थाउजेंड इलेवन में।
तो ये टू टू फिफ्टी ग्राम मैंने वाटर लिया और उसमें मैंने कितना सॉल्यूशन ऐड किया? फिफ्टीन ग्राम एन मैंने उसमें ऐड कर दिया, ठीक है? तो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का क्वेश्चन है तो सीधा कंसेप्ट होता है delta T B equal to K B into M पर वही बात है एन दिखते थोड़ा दिमाग को दौड़ाओ। N strong electrolyte dissociate होगा Na plus और Cl minus में। तो यहाँ पे वन मॉलिक्यूल मैं NaCl का लेता हूँ तो मुझे दो पार्ट मिलता है, एक कटायन के एनायन का। तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे? टू हो जाएगी, ठीक है? तो आप इसमें आई भी यूज़ करो। डेल्टा टी बी होगा मेरा T B minus T B naught I की वैल्यू टू है के बी की value zero point five one two kelvin K G नीचे आएगा मोल और मोलिटी में आ जाएगा आ, जो डेटा गिवन है आपको यहाँ पे सॉल्ट का। मोलिटी होता है moles of solute upon weight of solute in KG तो 15 ग्राम आपका वेट है इसका मोल निकालने के लिए इसके मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड कर देंगे वो होगा 23 plus thirty five point five that is 58.5 अब जो इसका यूनिट आएगा मोल इस मोल से मोल कैंसिल और divide by weight of solute in KG तो यहाँ पे 250 डिवाइड बाय थाउज़ेंड और ये हो जाएगा केजी में तो केजी से केजी कैंसिल और यहाँ डेल्टा टीबी में केल्विन आएगा तो केल्विन से केल्विन भी हो जाएगा कैंसिल क्योंकि टेम्परेचर निकालना है अपन को, ठीक है? अब बात आती है कि मैं डेल्टा टीबी में टीबी और टीबी नॉट क्या रखूँ? टीबी तो मुझे फाइंड करना है टीबी नॉट होगा वाटर का बॉइलिंग पॉइंट तो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट मैं लेता हूँ यहाँ पे टू सेवन चलो इसको डेल्टा टीबी ही रहने दो, बाद में जो भी आएगा आंसर निकाल लेंगे, है ना? अब आपको ये चीज़ कैलकुलेट करनी है। Two into point five one two into fifteen divide by fifty eight point five और ये टू फिफ्टी और थाउज़ेंड को भी मैं सॉल्व करके यहाँ पे फोर कर देता हूँ। ये फोर ऊपर चल जाएगा तो ये हो जाएगा eight into zero point five one two into fifteen divide by fifty eight point five. अब आपको ये सॉल्व करना है। आपको डेल्टा टी बी सॉल्व करने पर मिलेगा वन पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है? अब डेल्टा टी बी क्या होगा? T B minus T B naught equal to one point zero five का डिफरेंस आ रहा है। आपका यहाँ पे टी बी होता है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड या फिर two two three seventy three kelvin तो टी बी आपका हो जाएगा अगर हंड्रेड डिग्री मानता हूँ तो one zero one point zero five degree centigrade. मतलब आप टू फिफ्टी ग्राम वाटर में फिफ्टीन ग्राम एन ऐड करते हो तो वो वाटर आपका one zero one point zero five degree centigrade पर बॉईल होगा, ना कि हंड्रेड डिग्री पर बॉईल होगा, ठीक है? क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट में क्या आ गया? एलिवेशन आ गया। अब ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल सा और बहुत अच्छा सा है। Arrange the following aqueous solution increasing order of the boiling point. अगर मैं फिक्स अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट लेता हूँ, सपोज मैंने यहाँ ले लिया वाटर वन के जी का, ठीक है। इन सब में मैंने क्या करा, ये सब वन बाय वन ऐड करें, है ना। अब मुझे बताना है कि सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट किसमें होगा, सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट किसमें होगा, मतलब एलिवेशन से किसमें आएगा। तो डेल्टा टी बी मेरा होता है, यहाँ पे आई लूँगा क्योंकि यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रोलाइट है कुछ नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, I into K B into M, ठीक है। अब यहाँ पे देखा जाए डेल्टा टी बी, के बी सबके लिए कांस्टेंट है, ठीक है, तो के बी की बात भी हट गई, सॉल्वेंट भी कांस्टेंट है, सॉल्वेंट भी हट गया, है ना। तो प्रोपोर्शनल होगा आई के, और ये जो मोलिटी में आता है ना, moles upon weight of solvent in KG, है ना, तो वेट ऑफ सॉल्वेंट तो फिक्स कांस्टेंट है, मोल वेरी कर रहा है, तो आई इंटू एन के। अब जिसमें आई इंटू मोल का मतलब vant Hoff factor into mole का प्रोडक्ट ज़्यादा आएगा, कंसंट्रेशन प्रोडक्ट ज़्यादा आएगा, वही इसमें एलिवेशन ज़्यादा होगा। तो पहले आप ए के लिए निकालिए, ए के लिए आई की वैल्यू आएगी यहाँ पे वन और कंसंट्रेशन आपके पास zero point zero zero one, तो डेल्टा टी बी जो प्रोपोर्शनल होगा वो होगा one into zero point zero zero one, तो ये हो जाएगा zero point zero zero one, ठीक है। बी वाले में आई की वैल्यू है आपके पास, ये यूरिया है तो यूरिया के लिए आई की वैल्यू वन लेते हैं अपन, तो ये हो जाएगा यहाँ पर डेल्टा टी बी से बी वाले के लिए one into zero point zero zero one, ठीक है। हाँ सॉरी, यहाँ पे आई के लिए वन नहीं, यहाँ पे टू आएगी, कितनी आएगी, टू आएगी, तो ये zero point zero zero two आएगा। सी वाले में देखिए, सी वाले में डेल्टा टी बी हो जाएगा मेरा, ये क्या है, M G C L two, dissociate होगा आपका M G plus two, two C L minus, I की वैल्यू लेंगे यहाँ पे थ्री, तो इसमें three into zero point zero zero one, तो ये हो जाएगा zero point zero zero three, है ना। डी ऑप्शन में देखिए, डी में है होगा ये delta T B two into zero point zero one, ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू। अब सबसे ज़्यादा इसमें कौन सा वैल्यू है, सबसे ज़्यादा एलिवेशन होगा आपका डी में, सबसे ज़्यादा होगा डी में, उससे कम किसमें होगा, उससे कम होगा सी में, है ना, सबसे ज़्यादा डी में, उससे कम सी में। फिर ए और बी में कौन ज़्यादा है, ए ज़्यादा है, फिर आएगा आपका ए, फिर आएगा आपका बी, ठीक है। वो तो होना ही था यार, क्योंकि आपका बी क्या है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, ये सब इलेक्ट्रोलाइट है, इन सब में आई की वैल्यू आ रही है, यहाँ पे नहीं आ रही, तो ये ऑर्डर आ जाएगा। आई इंटू मोल का आपको फैक्टर निकालना है। कुछ गलती तो नहीं करी मैंने, नहीं करी, आई के लिए टू ली है तो पॉइंट जीरो जीरो टू हो गया, इसमें ये हो गया, इसमें थ्री और ये, ठीक है। आई थिंक क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an aqueous solution containing 1.248 gram of barium chloride, उसका मोलर मास है 208.34 in in 100 gram of water boils at 100.0832 degree centigrade. Calculate the degree of dissociation of BaCl2 Kb दे रखा है आपको, ये क्वेश्चन CBSE में पूछा गया था, ठीक है। Kb दे रखा है, सिंपल सी बात है, बॉइलिंग पॉइंट दे रखा है, तो कहीं ना कहीं क्या आएगा, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का कंसेप्ट आएगा, क्योंकि आप क्या कर रहे हो यहाँ पे वाटर ले रहे हो, वाटर का आपके पास मास है 100 ग्राम, 100 ग्राम वाटर में आपने 1.248 ग्राम BaCl2 add किया, तो ऑब्वियसली अब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट होगा। तो आपको वही कंसेप्ट यूज़ करना है, डेल्टा टी बी। अब यहाँ पे बेरियम क्लोराइड क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट है, तो डिसोसिएट होगा, तो यहाँ पे आपको क्या लेना पड़ेगा, आई की वैल्यू लेनी पड़ेगी, ठीक है। उसी से आप डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकालोगे। फॉर्मूला तो आपका हो जाएगा delta T B equal to I into K B into M हो जाएगा, है ना। और एक बार देख लीजिए कि बेरियम क्लोराइड डिसोसिएट कैसे होगा। ये होगा B A C L two gives B A plus two plus two C L minus, ठीक है, ऐसे डिसोसिएट होगा, है ना। इनिशियल में आपने ये लिया वन, टी इक्वल टू ज़ीरो पे, तो ये ज़ीरो होगा, ज़ीरो होगा, टी इक्वल टू इक्विलिब्रियम पे ये डिसोसिएट हो जाएगा। और सपोज वन माइनस एक्स से डिसोसिएट हुआ, इसके एक्स पार्ट डिसोसिएट हो रहे हैं, तो ये वन मॉलिक्यूल वन बनाता है, तो ये भी एक्स बनेगा, इसके वन पार्ट से इसके टू पार्ट बनते हैं, तो इसके एक्स पार्ट से इसके टू एक्स पार्ट बनेंगे, ठीक है। अब इक्विलिब्रियम पे टोटल मोल कितने हो जाएंगे इसके, ये हो जाएंगे one minus x plus x plus two x, तो ये हो जाएगा x x cancel one plus two x, ठीक है। अब आपको याद हो आई की वैल्यू क्या होती है, total number of particles after dissociation upon total number of particle before dissociation. तो आफ्टर डिसोसिएशन आपके पास पार्टिकल आ रहे हैं one plus two x, before dissociation आ रहे हैं वन, तो ये आपकी हो गई आई की वैल्यू। इस आई की वैल्यू को आप यहाँ पे पुट करिए और फिर आगे की कैलकुलेशन आप करिए। तो यहाँ पे डेल्टा टी बताइए कितना आएगा, प्योर वाटर का होता है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड और सॉल्यूशन का दे रखा है hundred point zero eight three two, तो डेल्टा टी भी ऑब्वियसली हो जाएगा zero point zero eight three two, है ना। जो डिफरेंस है हंड्रेड में से माइनस करेंगे तो डेल्टा टी भी आ जाएगा। ये हो गया डेल्टा टी बी। आई की वैल्यू पता है वन प्लस टू एक्स आपको दे रखी है, के बी आपको दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव टू, ठीक है। मोलिटी आपको निकालनी पड़ेगी, मोलिटी होती है moles of solute upon weight of solute in KG. तो सॉल्यूट है बेरियम क्लोराइड, उसका मोल निकलेगा इसका given weight upon molar molecular weight. तो गिवन वेट है इसका कितना, one point four two, one point two four eight, और इसका गिवन मोलर मास है two zero eight point three four, divide कर दूंगा मैं two zero eight point three four से। और weight of solvent, solvent given है आपको हंड्रेड ग्राम, तो हंड्रेड ग्राम को केजी में करने के लिए मैं थाउजेंड से डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो ये आपकी हो गई इसकी कैलकुलेशन। अब आपको यहाँ पे एक्स अननोन है, एक्स फाइंड करना है। I think ये इजीली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको एक्स की वैल्यू मिलेगी यहाँ पे Zero point eight three six percentage में बोलूँ तो eighty three point six percent आपको एक्स की वैल्यू मिलेगी। अब कुछ बच्चे क्या करेंगे, आई की वैल्यू सीधा पहले थ्री मान लेंगे, नहीं थ्री नहीं है, थ्री तब होती है जब आपको हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन क्वेश्चन में गिवन होता है। आपको हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन गिवन नहीं है, आपको डिसोसिएशन का परसेंटेज ही तो फाइंड करना है, तो आई की वैल्यू आप थ्री नहीं ले सकते, आई की वैल्यू आपको इस तरह से लेनी पड़ेगी तभी आप फाइंड कर पाओगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर एट जो काफ़ी सिंपल। तो इसी क्वेश्चन के साथ मैं आज का वीडियो कंप्लीट करता हूँ। एनसीईआरटी में क्वेश्चन और है 2.13, आप प्लीज़ उसको सॉल्व करिए और ट्राई करिए, आपके और भी काफ़ी अच्छे concept होंगे। अगले वीडियो में मैं कुछ इस चैप्टर के एमसीक्यूज लूँगा जिसमें इन स्टार्टिंग से लेकर फाइनल तक जो, जो भी टॉपिक अपन ने पढ़े चैप्टर में सबके एमसीक्यू एक साथ डिस्कस करूँगा और इस चैप्टर को बाइंड अप करूँगा। फिर अपन शुरू करेंगे Class 12 का नया चैप्टर, और आप तब तक सॉल्यूशन को रिवाइज करिए, जो भी वीडियो में डाउट आता है उसको दोबारा देखिए और प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, बाय।